Hi friends, I am Sanjay Kumawat and welcome all of you in English Backbone. आज हमारी जो क्लास हो रही है वो REET के INFERENCE चैप्टर के ऊपर हो रही है और ये हमारा सिक्स पार्ट है। तो ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करते हुए मैं स्क्रीन के ऊपर लेके चलता हूँ आपको। लिखा हुआ है, हम एटीन्थ नंबर का पॉइंट कर रहे हैं और एटीन्थ नंबर का जो पॉइंट है वो हमारा पॉइंट है the fallacy of undistributed middle. हमने लगभग लगभग सेवनटीन फैलेसी पढ़ ली है, अब हम एटीन्थ नंबर की फैलेसी पढ़ रहे हैं। अब नियरली लगभग नेट नाइन्टी परसेंट हमारा INFERENCE हो चुका है। अगर ये नाइन्टी परसेंट आपको समझ में आ गया है तो आप ये समझेंगे कि आपका INFERENCE कंप्लीट है। आप इसको बार बार रिपीट करो, क्योंकि रिपीट करने से ही ये चीज़ क्लियर होगी। एक बार के समझने से क्लियर नहीं होगी, आपको बार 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 इसको रिपीट करना पड़ेगा। ठीक है, मेरा कहना सिर्फ इतना ही है। बाकी हम सब समझदार है कि अगर हमें कोई चीज़ अचीव करनी होती है तो बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, बहुत बार रिवीजन करना पड़ता है, मल्टीपल रिवीजन करना ही पड़ता है। ठीक है, कोई चीज़ समझ में नहीं आती उसको रट्टा मारना पड़ता है, कोई चीज़ समझ में आ रही है थोड़ा सा प्रॉब्लम है तो उसको बार बार पढ़ना चाहिए। ये मैं फालतू ही बोल रहा हूँ, आप खुद समझदार है इस चीज़ के लिए। तो देखेंगे क्या लिखा हुआ है, ये क्या होता है क्या नहीं है, मैं इसको भी समझाऊंगा ना, मैं सीधा एग्जाम्पल पे लेके चलता हूँ, शायद आपको एग्जाम्पल से ज़्यादा समझ में आएगा। हमारा पॉइंट है, स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है आपको लिखा हुआ आ, ये कंप्लीट। इसमें answer the fallacy of undistributed middle क्यों हुआ ये हमें जानना है। तो देखिए लिखा हुआ है, अगर कोई प्रॉब्लम हो टेक्निकल आवाज़ में, वीडियो के रुकने में तो बता देना, क्योंकि इससे पहले वाली जो क्लास हुई थी उसमें प्रॉब्लम ये हुई थी कि आवाज़ तो आ रही थी बट वीडियो कंटिन्यू नहीं चल रहा था। ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम हो तो बता देना, मैं सीधा पढ़ा ही रहा हूँ अब। ओके, हमारे पास पहला सेंटेंस है, सेंटेंस बोले तो हमारा प्रीमाइस है, हमारे ये दो प्रीमाइस है, ऑल कैट्स are mammals और दूसरा प्रीमाइस है ऑल डॉग्स are mammals. अब बंदा क्या करेगा, कैट और डॉग को एक बना देगा, कैट और डॉग को एक बना देगा। यही अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडल में होता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडल की पहचान हम कैसे करेंगे। उसके अंदर क्या होगा कि दो प्रीमाइस दिए हुए रहेंगे, मतलब दो सेंटेंस शुरू के जो दिए हुए रहेंगे, पहला सेंटेंस जस्ट उसके नीचे उसका दूसरा सेंटेंस, पहले सेंटेंस को दूसरा सेंटेंस बना दिया जाएगा, दूसरे सेंटेंस को पहला सेंटेंस बना दिया जाएगा। मतलब पहले सेंटेंस की बात और दूसरे सेंटेंस की बात को इक्वल किया जाएगा। यही अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडल होता है। ठीक है, जरा देखिए लिखा हुआ है ऑल कैट्स are mammals. हमें बताया जा रहा है कि सारे के सारे कैट्स क्या है, मैमल्स है। फिर हमें बताया जा रहा है ऑल डॉग्स are mammals, कि सारे के सारे डॉग्स क्या है, मैमल्स है। अब बंदा क्या करेगा, कैट और डॉग्स को एक कर देगा। देयरफॉर, इसलिए ऑल कैट्स are dog, इसलिए जो कैट्स है वही डॉग है और जो डॉग है वही कैट्स है। बात क्लियर हो गई।
ये क्लियर नहीं हुई है, कोई बात नहीं, हम नेक्स्ट चैप्टर मतलब नेक्स्ट एग्जांपल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। जरा ये सिंपल सिंपल से सेंटेंस पहले लेके आ रहा हूँ, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स मेथड में हम टीच कर रहे हैं, रीड कर रहे हैं। तो देखो पहला सेंटेंस है एक्स हैज फीचर्स, एक्स के ये ये फीचर्स है। क्या क्या फीचर्स है? एक्स को ए बी सी कहा जाता है, मतलब एक्स के फीचर्स ए बी सी है। मान लो कि एक्स के फीचर्स ए बी सी है। दूसरा पॉइंट है वाई के फीचर्स भी ए बी सी है, तो इसका मतलब दियर फोर क्या निकल रहा है? दियर फोर ये निकल रहा है कि एक्स is Y, x क्या है? वाई है। क्लियर है बात? चलो आगे बढ़ते हैं, तीसरे पॉइंट पे चलते हैं। देखिए बड़ा सिंपल सा है कि ऑल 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 क्या, ऑल एक्सिस are वाइजिज, मतलब सारे एक्स जिज जो एक्स के एस है वही सब वाई के एस है, मतलब एक्सिस are वाइजिज। इसका मतलब क्या हुआ? आ, मतलब एक्स को क्या, सॉरी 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 देखो ऑल एक्सिस are वाइजिज, सारे एक्सिस क्या है? वाइजिज है। चलो ठीक है, बात समझ में आ गई। आगे चलते हैं, दूसरा पॉइंट बोल रहा जा रहा है कि this thing is Y, this thing is Y. देखो पहले वाले में भी एक्स का वाई बन रहा है, this thing का भी वाई बन रहा है, इसका मतलब एक्स और this thing एक है। Therefore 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 this thing is X, this thing is X. बात समझ में आ गई? मतलब उसी से रिलेटेड बन रहा है, this thing is x, मतलब एक्स को और this thing को हमने इक्वल कर दिया। कोई बात नहीं, ये समझ में नहीं आया, आएगा, सब समझ में आएगा। रिपीटिशन मतलब रिपीटिशन करो, मल्टीपल रिवीजन करो, सब समझ में आएगा, सब सिंपल सिंपल सा है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला फोर्थ नंबर का जो एग्जाम्पल है हम फास्ट लेंगे, आज हो सकता है इसको फिनिश कर दे या कल की क्लास में तो पूरा कर ही देंगे, कुछ ही हो जाए। हमारा जो चौथा पॉइंट है, वो चौथा क्वेश्चन है, वो बोल रहा है कि ऑल गोस्ट्स are imaginary, कि सारे के सारे गोस्ट क्या है, सारे के सारे गोस्ट क्या है? इमेजिनरी है। सारे के सारे गोस्ट जो है वो इमेजिनरी है। आ, इसका मतलब यहाँ पर गोस्ट की बात की गई है, यहाँ पर किसकी बात की गई है? गोस्ट की बात की गई। आगे बढ़ते हैं, and all unicorns are imaginary, और सारे के सारे यूनिकॉर्न्स क्या है? इमेजिनरी है। इसका मतलब गोस्ट और यूनिकॉर्न्स को यूनिकॉर्न्स को क्या कर देगा? एक कर देगा। अब हमारा यहाँ पर दियर फोर देख लो, therefore all ghost are unicorns, इसका मतलब सारे के सारे ये जो आ, क्या नाम गोस्ट है वो क्या है? यूनिकॉर्न्स है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले पर देखते हैं। लिखा हुआ है ऑल वेल्स have hair, हमें बताया जा रहा है कि सारे के सारे जो वेल्स है वो उनमें क्या है, उनमें उनमें हेयर है, मतलब वेल्स have hair, कि वेल्स क्या रखते हैं? हेयर रखते हैं। और सारे के सारे ह्यूमंस, सारे के सारे ह्यूमंस भी क्या रखते हैं? हेयर रखते हैं। सारे के सारे ह्यूमंस भी क्या रखते हैं? हेयर। इसका मतलब अब वेल्स और ह्यूमंस को एक करेगा, वेल्स और ह्यूमंस को क्या करेगा? एक करेगा। देयरफॉर इसलिए ऑल वेल्स are human, इसलिए सारे के सारे वेल्स क्या है? ह्यूमन है। मेरी बात समझ में आ गई होगी। ये अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडल होता है। अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडल के अंदर क्या होता है? पहला पॉइंट और दूसरे पॉइंट को इक्वल किया जाता है, पहले पॉइंट और दूसरे पॉइंट को इक्वल किया जाता है, पहले पॉइंट और दूसरे पॉइंट की बात को एक बनाया जाता है। नहीं समझ में आ रहा है, मैं कुछ नहीं कर सकता, <laughs> समझना आपको ही है। फिर से देख लीजिए, लिखा हुआ है कि सम पॉलिटिशियंस are liars, कि सम पॉलिटिशियंस जो है सम पॉलिटिशियंस को क्या बताया जा रहा है, लायर्स बताया जा रहा है, झूठे बताया जा रहा है। और सम लायर्स, फिर हमें बताया जा रहा है सम लायर्स जो है, सम लायर्स, सम लायर्स यहाँ पर क्या बताए जा रहे हैं, थीव्स बताए जा रहे हैं। सम लायर्स यहाँ पर क्या बताए जा रहे हैं, थीव्स बताए जा रहे हैं। इसका मतलब थीव्स और पॉलिटिशियन को एक करेगा, सम पॉलिटिशियंस are thieves. अब मैं इसको सही करने के लिए ये लिख सकता हूँ सो या therefore, T H E R E T H E R E F O R E, therefore some politicians are thieves, some politicians are thieves. Clear है? नहीं समझ में आया, बार बार इसको पढ़ना है। सेवन नंबर के पॉइंट पे चलते हैं। लिखा हुआ है all teenagers are two legged, all teenagers are क्या है, टू लेग्ड है। चलो ठीक है, बात समझ में आ रही है। एंड ऑल ऑस्ट्रिचेज, सारे के सारे जो ऑस्ट्रिचेज होते हैं उनमें भी क्या होती है, उनमें भी क्या होती है, टू लेग्ड होती है। इसका मतलब टीन एजर्स और ऑस्ट्रिचेज को एक बनाएगा, इसलिए therefore all teenagers are ostriches. मैं समझता हूं कि आपको बात क्लियर हो गई होगी। सेवन नंबर के बाद में एट नंबर पे चलते हैं। बताया जा रहा है कि ऑल पेंगुइन्स, ऑल पेंगुइन्स, सारे के सारे जो पेंगुइन है वो पेंगुइन क्या है, सारे के सारे पेंगुइन ब्लैक एंड वाइट है। चलो ठीक है। फिर हमें बताया जा रहा है some old films, some old films भी क्या है, ब्लैक एंड वाइट है। इसका मतलब पेंगुइन्स को ही सम ओल्ड फिल्म्स बोलेगा और सम ओल्ड फिल्म्स को ही पेंगुइन्स बोलेगा। Therefore some old films are penguins. आपको बात क्लियर हो गई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं, नाइन नंबर के पॉइंट पे चलते हैं। नाइन नंबर का पॉइंट है improbable events happen every day. Improbable events, improbable events happen every day, but what happens almost every day is very probable event. कि इम्प्रोबेबल इवेंट्स एवरी डे होती है, चलो ठीक है। फिर हमें बताया जा रहा है but what happens almost every day, जो एवरी डे होती है, बात एवरी डे की की जा रही है, और जो एवरी डे होती है वो क्या है, प्रोबेबल इवेंट। इसका मतलब इम्प्रोबेबल इवेंट और प्रोबेबल इवेंट को एक किया जाएगा। Therefore improbable events are very probable events. मैं समझ सकता हूं कि आपको बात एकदम से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। एक बार कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है क्या, क्योंकि पहले वाले वीडियो के अंदर आवाज़ ठीक थी लेकिन वीडियो रुक रहा था। Please comment the video now. Okay okay okay, ठीक है, नाइस कमेंट आ गया, वेरी गुड। अब चलते रहो, अब देखते रहो, कोई कमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, देखते रहो। चलो आगे बढ़ते हैं। नाइन के बाद में टेन नंबर के एग्जाम्पल पे हम चल रहे हैं। ओह सॉरी, एग्जाम्पल ही नहीं है अब तो, अब हमारे पास में सीधा सीधा नेक्स्ट चैप्टर है, उसको हम पढ़ेंगे the fallacy of circumlocution. Circumlocution हम पढ़ेंगे, सरकमलोकेशन बेगिंग क्वेश्चन, इसका दूसरा नाम है the fallacy of begging question. इसमें क्या होता है, गौर कीजिएगा अब जो मैं बता रहा हूँ। कल conclusion is said in other words in basis of premise. Conclusion is said in other words in basis of premise. इसमें कंक्लूजन जो होगा, मतलब वही अभी निचोड़ जो निकल रहा था, कंक्लूजन का पता किससे चल रहा है, कंक्लूजन का पता चल रहा है दियर फोर से। कंक्लूजन का पता किससे चल रहा है, दियर फोर से चल रहा है, ठीक है।
कंक्लूजन का पता किससे चल रहा है, देयरफॉर से चलता है। तो यहाँ पर हम देयरफॉर की बात करेंगे। तो conclusion is said in other words, conclusion other words में कहा जाता है इन बेसिस ऑफ प्रीमाइस, मतलब प्रीमाइस को देखते हुए ही, किसको देखते हुए, प्रीमाइस को देखते हुए ही आपका जो कंक्लूजन होगा वो अदर शब्दों में आएगा। कुल मिलाकर बात यह है भाई कि जो अपने को आ, कहने का मतलब ऊपर वाले, ऊपर वाले से मतलब प्रीमाइस, जो प्रीमाइस वाले सेंटेंसेस है, जो प्रीमाइस वाले सेंटेंसेस है, जिन जिन प्रीमाइस वाले सेंटेंसेस में जो जो बात की जा रही है वही बात घुमा फिराकर, क्योंकि सरकमलोकेशन का मतलब होता है घुमा फिराकर बात करना, घुमा, जैसे अभी मैंने बोल गया घुमा फिराकर ही बोल रहा हूं, तो मतलब यह है कि ऊपर वाला जो सेंटेंस है, मतलब जो प्रीमाइस वाला सेंटेंस है, मतलब जो मेन पॉइंट है, उसी बात को आपको कंक्लूजन में कहा जाएगा, देयरफॉर वाले वाक्य में कहा जाएगा, लेकिन थोड़ा सा अलग करके, थोड़ा सा शब्द वही होंगे लेकिन थोड़े से शब्दों में बढ़ा चढ़ाकर कहा जाएगा, कुल मिलाकर थोड़ा सा एक दो शब्द ज्यादा वो लगाएगा, यूज करेगा। तो देखते हैं क्या है क्या नहीं है कि टॉकिंग अराउंड, मतलब टॉकिंग अराउंड का मतलब अराउंड मतलब वही चारों तरफ, एक ही पॉइंट के चारों तरफ घुमा फिरा कर लपेट लपेट के बात करना टॉकिंग अराउंड होता है, या टॉकिंग सर्कल्स होता है, सर्कल्स मतलब वही गोल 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 घूम के होता है। चलो ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं, इसमें क्या बोला जा रहा है वो देखते हैं, एक मिनट, ये स्क्रीन, ओके, हमें बोला जा रहा है talking a round about way to say something, मतलब कोई ऐसी बात कहना जो round and round round and round हो, यूजिंग टेन वर्ड्स, जैसे मान लो using ten words when five will will do, जब पांच की जरूरत हो बंदा दस शब्द बोल जाए, जैसे मैं अभी बोल रहा हूं घुमा फिरा कर बोले जा रहा हूं बोले जा रहा हूं बोले जा रहा हूं, तो ये क्या होता है, सरकम लोकेशन होता है। मेरी बात क्लियर अब हो चुकी होगी शायद आपको। आगे बढ़ते हैं, आ, इसी को क्या बोला गया है ये देख लेते हैं, ये पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ कि begging the question fallacy occurs when the conclusion assumed to be true. क्या हो रहा है कि begging the question fallacy occurs, कि ये बेगिंग the question वाला पॉइंट या सरकम लोकेशन वाला पॉइंट कब होता है कि व्हेन, जब the sir the conclusion is assumed, जब कंक्लूजन, कंक्लूजन आप समझ गए होंगे, कंक्लूजन का मतलब वही देयरफॉर वाला वाक्य, कि जब देयरफॉर वाला वाक्य को ट्रू मान लिया जाए, जब देयरफॉर वाले वाक्य को क्या मान लिया जाए, ट्रू मान लिया जाए, तब हम इस सरकम लोकेशन वाले पॉइंट की बात करते हैं या बेगिंग the question की बात हम करते हैं। हम इस सेंटेंस को समझेंगे, काफी बड़ा सेंटेंस है। ओके, इस सेंटेंस को आपको समझना है और एक बार आप इसको ठंडे दिमाग से पढ़ लीजिए और पहचानने की कोशिश कीजिए कि इसके अंदर सरकम लोकेशन की बात किस तरीके से हुई है। ओके, चलो देखो, I think video रुक गया होगा, आवाज़ तो क्लियर हो रही है, शायद वीडियो रुक गया, कुछ प्रॉब्लम है आज, कुछ समझ में नहीं आ रहा। आ, एक मिनट में चेक करता हूँ, देखें। ओके, बिल्कुल एरर आ रहा है, YouTube is not receiving enough video to maintain smooth spreading as such as open. क्यों भाई, व्हाट्स the problem भैया, कुछ प्रॉब्लम हो रही है। YouTube is not receiving enough video to maintain smooth smoothing as such viewers will experience buffering. Okay, poor category आ रही है। सॉरी क्लास, आज आपकी क्लास नहीं हो पाएगी, I am really very sorry. I have problem, I think it's a net problem और something other. Okay, the class is dismissed. Sorry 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 sorry.